जहासी में जलादिकारी रविंद्र कुमार ने विकास भवन सभगार में सब भी मतदाताओं से वूटा लिस्ट में आधार कार्ड अंकन करानी की अपील की है उन्होंने विबिन राजने तिक दलों सो एमसेवी संगठनों को जानकारी देते हुग बताया चनाव आयोग ने मत मतदाता सूची में शामल मतदाताओं के आधार नबर जोड़ने के नरदेश दिये हैं इसके लिए एक अगस्त से विशिष केम्प का आयोजन भी किया जाएगा जिसका आप लोगों के माध्यम से जो हमारे बोटर से उन तक साजा किया जाना है जो सबसे महत्पुर्ण सूचना है वो यह है कि जितने भी एक्जिस्टिंग मतदाता गन है या जो नए मतदाता बनेंगे उनके द्वारा वॉलेंटरी जी मतलब एक्षिक रूप से अपना अधार संख्या बोटर लिस्ट में एड किया जाना है इसके अलावे जो अठारे बर्स पूरा होने का जो मापदन डेट लिया जाता है एक जनवरी उसके बदले अभी एक अगस्त से भारत निर्वाचन आयोग ने एक डेट के बदले चार डेट किया है एक जनवरी के साथ- एक अप्रील, एक जुलाई और एक ऑक्टूबर भी एड किये गए हैं इसका मतलब है कि जो बैक्ति पहले एक जनवरी का वेट करते थे 18 साल पूरा होगा वह अगर एक अप्रील को 18 साल पूरा कर रहे हैं या एक जुलाई को कर रहे हैं या एक ऑक्टूबर को कर रहे हैं त झाल झाल